IDBI bank में सेविंग अकाउंट कैसे ओपन करें, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। कैसे आप IDBI bank में अपना डिजिटल सेविंग अकाउंट कैसे ओपन करेंगे, अकाउंट ओपन करने के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लगेगा, आपको इस अकाउंट में कितने रुपए मेंटेन करने होंगे, तो कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं कि कैसे आप घर बैठे IDBI bank में अपना डिजिटल सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे। अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। मैंने यहाँ पे गूगल क्रोम को ओपन करा है, तो जस्ट आप इस तरीके से आप कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे और then सबसे पहले आपको यहाँ पे सर्च बॉक्स को ओपन कर लेना है। सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे IDBI bank, just आप इतना सर्च कर देंगे। जैसे आप IDBI bank search करेंगे कुछ इस तरीके से आपको यूज़र इंटरफेस देखने को मिल जाता है। और सबसे पहले बात बता देता हूँ आपको, यह एक प्राइवेट सेक्टर काफ़ी बढ़िया बैंक है जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और एलआईसी दोनों कंपनी का शेयर होल्डिंग है और साथ के साथ यह बैंक आपको कई तरह की फैसिलिटी भी ऑफर करता है। पूरी तरीके से सुरक्षित बैंक है, आप आसानी से डिजिटल तरीके से ही अपना एक सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। इसके अलावा यह बैंक शेयर एक्सचेंज पर भी रजिस्टर्ड है। अगर आप इस बैंक की आप इन्वेस्ट वगैरह शेयर मार्केट में यदि इन्वेस्ट वगैरह करना चाहते हैं तो वो भी आप इसकी सहायता से कर सकते हैं। अपना सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले IDBI bank की ऑफिशियल वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप वेबसाइट को ओपन करेंगे कुछ इस तरीके से यूजर इंटरफेस देखने को मिलेगा। होम पेज कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलने वाला है। अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको थ्री डॉट मेन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपको अकाउंट सेक्शन पर क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप अकाउंट सेक्शन पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पे सेविंग अकाउंट को आप चुनेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे सेविंग अकाउंट देखने को मिल जाते हैं। अब आप अपनी ज़रूरत के अनुसार अपना एक सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अभी हम घर बैठे अपना एक video KYC account open करना चाहते हैं तो जस्ट हम यहाँ पे saving account using video KYC just आप इस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पे वीडियो अकाउंट ओपनिंग इसके बारे में यहाँ पे देखने को मिल जाता है और यहाँ पे टाइमिंग भी बताया गया है कि सुबह के 10 बजे से लेकर सुबह शाम के 6 बजे तक इस अकाउंट को ओपनिंग किया जा सकता है वीडियो केवाईसी के माध्यम से। अकाउंट ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको वीडियो केवाईसी लिंक तो जस्ट इस ऑप्शन पर क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद एक नया पेज ओपन होगा जहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग पहले स्टार्टिंग होगी, तो अब आपको पेज को बैक नहीं करना है। प्रोसेसिंग कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले एक नया पेज ओपन होगा, welcome to IDBI bank saving account opening through video KYC. यहाँ पे बताया गया कि इस अकाउंट को आप मात्र पाँच स्टेप्स को फॉलो करके इस अकाउंट को वीडियो केवाईसी के माध्यम से ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे जो टर्म एंड कंडीशन है, इन टर्म एंड कंडीशन बॉक्स पर क्लिक कर लेना है। सबसे पहले आप इस तरीके से टर्म एंड कंडीशन जो ये बॉक्स है इन सभी पर आप इस तरीके से टिक कर लेंगे और then यहाँ पे आप इस तरीके से कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे।
जैसे आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आ जाता है। सबसे पहले आपको टाइटल यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, मिस्टर या मिसिज या मिस। इसके बाद आपको अपना फुल नेम यहाँ पे एंटर कर लेना है, जो भी आपका नाम है फर्स्ट नेम वो आप दर्ज करेंगे जो आपके पैन कार्ड पे है। इसके बाद आपको अपना लास्ट नेम यहाँ पे एंटर कर लेना है, जो भी आपका लास्ट नेम है वो एंटर करेंगे। इसके बाद आपको अपना पर्सनल ईमेल आईडी यहाँ पे दर्ज कर लेना है। इसके बाद गाइस आप अपने यहाँ पे मोबाइल नंबर वो दर्ज करेंगे जो कि आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, तो वो मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे। Then यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन बॉक्स पर क्लिक करके कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाता है सिक्स डिजिट का, उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर करेंगे और वैलिडेट पर क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। आपको ओटीपी सक्सेसफुल हो चुका है सबमिट। इसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पे दर्ज कर लेना है। Then नीचे आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आप सबमिट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन है, then आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पे आप पढ़ लेंगे सभी टर्म एंड कंडीशन को। और इसके बाद आपको अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर कर लेना है। और जैसे आप अपना पैन कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे, वैलिडेट पैन करेंगे और कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन है जिनको आप रीड कर लेंगे और देन कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेंगे। जैसे आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, अब आपको अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर कर लेना है। अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे, आप वैलिडेट आधार पर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे। आपके आधार कार्ड लिंक मोबाइल नंबर पर एक छः अंकों का ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको सबमिट कर लेना है और देन कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, अब आपको कुछ अन्य इन्फॉर्मेशन डालनी होगी, जैसे कि अपना फादर्स नेम, मदर्स नेम, इसके अलावा यहाँ पे मैरिटल स्टेटस डालेंगे, एजुकेशन डालेंगे, आपने क्या किया हुआ एजुकेशन से, रिलीजन डालेंगे, आप हिंदू है मुस्लिम है जो भी आप वो डालेंगे, आपकी कैटेगरी डालेंगे, आप किस कैटेगरी में आते हैं, ओबीसी जनरल, तो वो आप डाल लेंगे। अगर सी के वाई सी नंबर है तो वो आपको एंटर कर लेना है, आप अपने हिसाब से भी इसे डाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपने जो डिटेल्स डाली है कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाती है। अब आपको अपना कम्युनिकेशन एड्रेस यहाँ पे डाल लेना है। यदि आपका कम्युनिकेशन और परमानेंट एड्रेस सेम है तो यहाँ पे परमानेंट एड्रेस पर क्लिक करेंगे और देन आपको इस बटन को ऑन कर लेना है। यदि आप अदर एड्रेस पर रहते हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपना एड्रेस सबमिट करेंगे, अन्यथा यहाँ से आप इसको बैक करेंगे, बंद करेंगे और देन नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप डाल लेना है। एम्प्लॉयमेंट टाइप से आप बिजनेस है, हाउसवाइफ है, रिटायर्ड है वो डालेंगे। नेचर ऑफ बिजनेस डालेंगे, आप किस कैटेगरी में काम करते हैं, सर्विसेज देते हैं, रियल स्टेट या जो भी आप काम करते हैं वो आप अपने हिसाब से डाल लेंगे।
आपका जो काम है वो किस कैटेगरी में आता है वो आपको डाल लेना है। ग्रोस एनुअल इनकम डाल लेनी है, आप साल भर में कितना कमा लेते हैं वो आप यहाँ पे डालेंगे। नीचे आपको एनुअल इनकम नीचे देखने को मिल जाएगी। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे नॉमिनेशन की डिटेल पूछी जा रही है, यदि नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो येस पर क्लिक करेंगे, अन्यथा नो पर क्लिक करेंगे। या नॉमिनी की यहाँ पे डिटेल यहाँ पे डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, नॉमिनी के साथ क्या रिलेशन है तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है इसमें डालेंगे। नॉमिनी यदि आपके साथ रहता है, एड्रेस है तो वो एड्रेस डालेंगे और देन कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक कर लेना होगा। तो ये कुछ बेसिक से जानकारी है। इसके बाद आपको टैक्स रजिस्ट्रेशन डिटेल डाल लेनी है, कौन से स्टेट में रहते हैं, आपका जन्म कौन से स्टेट में हुआ है, कंट्री डालेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। सिलेक्ट अकाउंट टाइप करके देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको कई तरह के अकाउंट्स देखने को मिल जाते हैं। तो अब अपने हिसाब से यहाँ पे अपनी ब्रांच को भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, स्टेट डालेंगे, सिटी डालेंगे और ब्रांच का जो भी आपके आसपास ब्रांच होगी वो भी आप यहाँ पे ब्रांच नेम पर क्लिक करेंगे, पता चल जाएगा। इसके बाद इस अकाउंट में मिलने वाली सर्विसेज पर आपको क्लिक कर लेना है, जैसे statement, cheque book, internet banking, mobile banking, debit card. तो ये सभी सुविधाओं का यदि आप ले, लाभ लेना चाहते हो तो इन पर आप क्लिक करेंगे। डेबिट कार्ड पर जो नाम चाहते हैं वो क्लिक करेंगे और इसके बाद आप video KYC option page पर आ जाते हैं। यदि आप इस अकाउंट की केवाईसी करना चाहते हो तो येस पर क्लिक करेंगे, अन्यथा no I want to schedule it later later इस पर क्लिक करके आप यहाँ से प्रीव्यू करके आप अपनी जानकारी भी देख सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे आप टर्म एंड कंडीशन बॉक्स पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको एक रेफरेंस नंबर देखने को मिल जाता है, जिसे आप अपना शेड्यूल कर देते हैं केवाईसी, तो आपको रेफरेंस नंबर देखने को मिला। केवाईसी करने के लिए आपको अलो लो करते जाना है। इसके बाद यहाँ पे आप कुछ परमिशंस है जिनको आप यहाँ पे रीड कर लेंगे सभी टर्म एंड कंडीशन को। नीचे आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपकी कैमरा की माइक्रोफोन लोकेशन और आपके ब्राउज़र की लोकेशन ली जाएगी। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। अब एक एग्जीक्यूटिव आपसे जुड़ जाएगा। अब आपको सक्सेसफुली इस अकाउंट की केवाईसी कंप्लीट कर लेनी है। जैसे केवाईसी कंप्लीट हो जाती है, आपको सक्सेसफुल का मैसेज देखने को मिल जाता है। इसके बाद आपकी ईमेल आईडी पर आपकी डिटेल देखने को मिल जाती है, जहाँ पर आपको डेबिट कार्ड और यहाँ ब्रांच की डिटेल देखने को मिलेगी और इसके साथ ही आपको एसएमएस के माध्यम से भी ये जानकारी देखने को मिल जाती है। I hope guys आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, जहाँ पे मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दी है कैसे आप IDBI bank में अपना एक सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे।